Good morning students welcome to your Hindi lecture सबने हिंदी की वर्कबुक निकाली। वेरी गुड तो आज हम हमारा जो पाठ हम पढ़ रहे थे, कौन सा? बारह खड़ी। कौन सा पाठ पढ़ रहे थे? बारह खड़ी ओके बारह खड़ी पेज नंबर फोर आप सबको वर्कबुक में निकालना है। बारह खड़ी पाठ पेज नंबर फोर निकाला। ओके वेरी गुड तो आज हम बारह खड़ी पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? बारह खड़ी। ओके हमने क की बारह खड़ी पढ़ी, ख की पढ़ी, ग की पढ़ी, घ की पढ़ी और च की पढ़ी। अभी हम छ की बारह खड़ी पढ़ेंगे। सबको ये रेड लाइन दिख रही है। वहाँ आपको छ की बारह खड़ी लिखनी है। छ को आप सबसे पहले कौन सी मात्रा आती है? आ की मात्रा। आ की मात्रा कैसे लिखते हैं? छ निकालते हैं और उसके बाजू में एक स्टैंडिंग लाइन। छ को आ की मात्रा तो छ को आ की मात्रा देने के बाद ये क्या बन जाएगा? छ। क्या? छ। फिर छ को छोटे ई की मात्रा देंगे। कौन सी? छोटी ई की मात्रा। छ निकालेंगे और छोटे ई की मात्रा के समय अक्षर के आगे से स्टैंडिंग लाइन और आगे से विलांटी आती है। तो ये क्या बन जाएगा? छी। क्या बन जाएगा? छी। ई की मात्रा दी, उसके बाद बड़े ई की मात्रा। छ को बड़े ई की मात्रा कैसे? पीछे से विलांटी। छोटे उ की मात्रा समय आगे से विलांटी, बड़े ई की मात्रा के समय पीछे से विलांटी। छ, छा, ई की विलांटी दी, छी, बड़े ई की विलांटी, छी। छ को उ की मात्रा देंगे तो अक्षर के आगे से उकार। तो ये क्या बन जाएगा? छू। क्या बन जाएगा? छू। ये हुआ छोटे उ की मात्रा। उसके बाद छ को बड़े उ की मात्रा देंगे तो उसको पीछे से उकार देंगे। छोटे उ की मात्रा आगे से उकार, बड़े उ की मात्रा पीछे से उकार। फिर छ को एक ही मात्रा देंगे। कौन सी? एक ही मात्रा। कैसे निकालते एक ही मात्रा? अक्षर के ऊपर एक स्टैंड स्लैंटिंग लाइन। कौन सी लाइन? स्लैंटिंग लाइन। एक ही मात्रा। छ को एक ही मात्रा देंगे तो ये क्या बन जाएगा? छ। क्या बन जाएगा? छ।
फिर छ को आई की मात्रा देंगे। कौन सी? आई की मात्रा। आई की मात्रा कैसे? ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन। छ को ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन देने हैं तो ये क्या बन जाएगा? छई। ये हुई आई की मात्रा। छ को आई की मात्रा देने के बाद ये क्या बन जाएगा? छई। फिर छ को आई के बाद ओ ओ की मात्रा कैसे? बाजू में स्टैंडिंग लाइन और ऊपर स्लैंटिंग लाइन। तो ये हुआ छो। क्या हुआ? छो। ओ की मात्रा दी। उसके बाद ओ के बाद क्या आता है? औ। तो छ को औ की मात्रा देंगे। कैसे? स्टैंडिंग लाइन और ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन, दो स्लैंटिंग लाइन देने हैं। छो की मात्रा के समय एक स्लैंटिंग लाइन और एक स्टैंडिंग लाइन। औ की मात्रा के समय एक स्टैंडिंग लाइन और दो स्लैंटिंग लाइन। छो, छऊ, लास्ट में अंग की मात्रा। छ को अंग की मात्रा कैसे? ऊपर एक अनुस्वार, तो ये क्या बन जाएगा? छंग। और लास्ट में छ को आह की मात्रा, तो ये क्या हो जाएगा? छा। छ, छा, छी छी, छु छु, छे, छई, छो, छऊ, छंग, छा। छ, आ की मात्रा छा, ई की मात्रा छी, बड़ी की मात्रा छी, ऊ की मात्रा छू, बड़े ऊ की मात्रा छू, ए की मात्रा छे, आई की मात्रा छई, ओ की मात्रा छो, औ की मात्रा छऊ, अंग की मात्रा छंग और आह की मात्रा छा। छ के बाद आता है ज। फिर ज को आ की मात्रा देंगे जा। ज को आ की मात्रा जा। फिर ज को ई की मात्रा जी। ज को ई की मात्रा जी। फिर ज को बड़े ई की मात्रा जी। बड़े ई की मात्रा जी। ज को छोटे उ की मात्रा जू। क्या? छोटे उ की मात्रा जू। बड़े उ की मात्रा ज को जू। छ को बड़े उ की मात्रा जू। फिर ज को ए की मात्रा जे। ज को ए की मात्रा जे।
ज को ऐ की मात्रा जई। ज को ऐ की मात्रा जई। ज को ओ की मात्रा जो। ज को ओ की मात्रा जो। ज को औ की मात्रा जौ। ज को औ की मात्रा जौ। ज को अंग की मात्रा जंग। ज को अंग की मात्रा जंग। और लास्ट में ज को आह की मात्रा जहा। ज को आह की मात्रा जहा। ज, जा, जी जी, जू जू, जे, जई, जो, जऊ, जंग, जहा। अभी झ को मात्रा ये देंगे। ज के बाद क्या आता है? झ। झ को पहले कौन सी मात्रा देंगे? आ की मात्रा। कौन सी? आ की मात्रा। झ को आ की मात्रा देने के बाद ये क्या बन जाएगा? झा। क्या बन जाएगा? झा। आ की मात्रा के बाद झ को ई की मात्रा देंगे। कौन सी मात्रा? ई की मात्रा। झ को ई की मात्रा दी। झी। क्या? झी। फिर झ को बड़ी ई की मात्रा देंगे। बड़ी ई की मात्रा। तो ये क्या बन जाएगा? झी। फिर झ को छोटे ऊ की मात्रा देंगे। ये कौन सी है? छोटे ऊ की मात्रा। झू। कौन सी मात्रा? छोटे ऊ की मात्रा। फिर झ को बड़े ऊ की मात्रा देंगे। झू। झ को छोटे ऊ की मात्रा झू, बड़े ऊ की मात्रा झू। फिर झ को ए की मात्रा देंगे। ए की मात्रा मतलब ऊपर है स्लैंटिंग लाइन। ये हुआ झे। क्या? झे। फिर झ को ऐ की मात्रा देंगे। झ को ऐ की मात्रा देंगे तो ये क्या हो जाएगा? झई। क्या हो जाएगा? झई। फिर झ को ओ की मात्रा देंगे। झ को ओ की मात्रा देंगे तो ये क्या हो जाएगा? झो। क्या? झो।
ओ की मात्रा के बाद झ को औ की मात्रा देंगे। कौन सी? औ की मात्रा। तो ये क्या हो जाएगा? झऊ। और औ की मात्रा के बाद अंग की मात्रा देंगे। ये कौन सी मात्रा है? अंग की मात्रा। तो ये क्या हुआ? झंग। क्या? झंग। और लास्ट में आ की मात्रा कौन सी? आ की मात्रा झा। झ, झा, झी झी, झू झू, झे, झई, झो, झऊ, झंग, झा। झ, झा, झी झी, झू झू, झे, झई, झो, झऊ, झंग और झा। अभी आपको पेज नंबर फाइव निकालना है। क्या? पेज नंबर फाइव। ये क्या है? ईय। क्या है? ईह। तो आपको ईय की बारह खड़ी नहीं लिखनी है, तो आपको ईय के आगे ऐसे कैंसिल करना है। ओके, ईय के आगे आप सबको ऐसे कैंसिल करना है। उसके बाद ईय के बाद क्या आता है? ट। क्या आता है? ट। ट की बारह खड़ी लिखेंगे। ट को आ की मात्रा देंगे। कैसे? बाजू में एक स्टैंडिंग लाइन। आ की मात्रा, ट को आ की मात्रा कैसे? ट लिखेंगे और बाजू में स्टैंडिंग लाइन। ट, टा, फिर ट को ई की मात्रा देंगे। ई की मात्रा कैसे? आगे स्टैंडिंग लाइन और आगे से विलांटी। छोटे ई की मात्रा कैसे? आगे से स्टैंडिंग लाइन और विलांटी। सो ट को ई की मात्रा देंगे टी। क्या? टी। उसके बाद ट को बड़े ई की मात्रा देंगे, मतलब पीछे से विलांटी। छोटे ई की मात्रा आगे से विलांटी, बड़े ई की मात्रा पीछे से विलांटी। टी टी टी। ई के बाद ऊ की विलान, ऊ की मात्रा ट को ऊ की मात्रा देंगे। कैसे? ट निकालेंगे और ट को छोटे ऊ की मात्रा कैसे? आगे से उकार। ट को आगे से उकार देंगे। दिया? ट को आगे से उकार छोटे उ की मात्रा टू, ये क्या? टू। बड़े उ की मात्रा कैसे? पीछे से उकार, ये हुआ टू। क्या? टू। छोटे उ की मात्रा आगे से उकार, बड़े उ की मात्रा पीछे से उकार। Then ट को एक ही मात्रा देंगे, कौन सी? एक ही मात्रा। ट के ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन, टे। ये क्या हो जाएगा? टे। फिर ट को आई की मात्रा देंगे, कौन सी? आई की मात्रा। तो ये क्या बन जाएगा? टई। क्या? टई। फिर ट को ओ की मात्रा देंगे, कैसे? बाजू में स्टैंडिंग लाइन और ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन। ये क्या हुई? ओ की मात्रा। कौन सी? ओ, ये हुई ओ की मात्रा। तो ये हुआ टो। फिर ट को औ की मात्रा देंगे, कौन सी? औ की। कैसे? ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन, बाजू में एक स्टैंडिंग लाइन और ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन। ओ की मात्रा के समय बाजू में एक स्टैंडिंग लाइन और ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन। औ की मात्रा में बाजू में एक स्टैंडिंग लाइन और ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन। ये है टो, ये है टऊ। टो, टऊ। लास्ट में अंग की मात्रा टंग। ट को अंग की मात्रा टंग और ट को आह की मात्रा टह। ट को आह की मात्रा टह। ट, टा, टी टी, टू टू, टे, टई, टो, टऊ, टंग, टह। ट, टा, टी टी, टू टू, टे, टई, टो, टऊ, टंग, टह। उसके बाद आता है ठ। क्या आता है? ठ। ठ को आ आ की मात्रा देंगे। ठ को आ की मात्रा देंगे। तो ठ को आ की मात्रा कैसे? बाजू में एक स्टैंडिंग लाइन। ठ, ठा। ये क्या हुआ? ठा। फिर ठ को ई की मात्रा देंगे। कौन सी? ई की मात्रा कैसे? आगे से स्टैंडिंग लाइन और आगे से विलांटी। ई की मात्रा देने के बाद ये क्या बन जाएगा? ठी। क्या बन जाएगा? ठी। फिर ठ को बड़े ई की मात्रा मतलब पीछे से विलांटी। तो ये हुआ ठी, ये हुआ ठी ठी ठी। फिर ठ को ऊ की मात्रा देंगे। कौन सी? ऊ की मात्रा। ये देखो, ये है ऊ की मात्रा। तो ये हुआ ठू, ये हुआ ठू। और ऊ की मात्रा के बाद ठ को बड़े ऊ की मात्रा मतलब पीछे से उकार। ठू, क्या? ठू। फिर ठ को ए की मात्रा मतलब ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन। ठ को ए की मात्रा देने के बाद ये क्या बन जाएगा? ठे। क्या बन जाएगा? ठे। ए की मात्रा देने के बाद ठे। फिर ठ को ऐ की मात्रा देंगे। कौन सी? ऐ। तो ये क्या बन जाएगा? ठई। क्या? ठई। ऐ की मात्रा के समय अक्षर के ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन, ए की मात्रा के समय वन स्लैंटिंग लाइन अक्षर के ऊपर, और आई की मात्रा के समय दो स्लैंटिंग लाइन। ए की मात्रा के समय one slanting line and I की मात्रा के समय टू स्लैंटिंग लाइन। ठे, ठई। फिर ठ को ओ की मात्रा देंगे। कौन सी? ओ की मात्रा। कैसे? बाजू में स्टैंडिंग लाइन और ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन। तो ये क्या बन जाएगा? ठो। क्या है ये? ठो। फिर ठ को औ की मात्रा देंगे। कौन सी? औ की। कैसे? बाजू में स्टैंडिंग लाइन और ऊपर दो स्लैंटिंग लाइन। तो ये क्या बन जाएगा? ठऊ। क्या? ठऊ। उसके बाद ठ को अंग की मात्रा देंगे, मतलब अक्षर के ऊपर अनुस्वार। ठंग। ये क्या है? ठंग। और लास्ट में ठ को आ की मात्रा देंगे। क्या? आहा। तो ये क्या बन जाएगा? ठा। क्या? ठा। ठ, ठा, ठी ठी, ठू ठू, ठे, ठई, ठो, ठऊ, ठंग, ठा। ठ, ठा, ठी ठी, ठू ठू, ठे, ठई, ठो, ठऊ, ठंग, ठहा।
ढ के बाद अभी हम ड की बारह खड़ी पढ़ेंगे। ड को आ की मात्रा डा, ड को आ की मात्रा डा, छोटे ई की मात्रा डी, ड को छोटे ई की मात्रा डी, ड को बड़े ई की मात्रा डी, ड को बड़े ई की मात्रा डी, ड को छोटे उ की मात्रा डू, ड को छोटे उ की मात्रा डू, ड को बड़े उ की मात्रा डू, ड को बड़े उ की मात्रा डू, ड को ए की मात्रा डे, ड को ए की मात्रा डे, ड को ऐ की मात्रा डई, ड को ऐ की मात्रा डई, ड को ओ की मात्रा डो, ड को ओ की मात्रा डो, ड को औ की मात्रा डौ, ड को औ की मात्रा डौ, ड को अंग की मात्रा डंग और ड को आह की मात्रा डहा। ड डा डी डी do do day डई डो डौ डंग डहा। तो हमने क्या क्या पढ़ा? छ छा छी छी छू छू छे छै छो छौ छं छहा। ज जा जी जी जू जू जे जई जो जौ जंग जहा। झ झा झी झी झू झू झे झई झो झौ झं झा। ट टा टी टी टू टू टे टई टो टौ टं टहा। ठ ठा ठी थी ठू ठू ठे थई ठो ठौ ठं ठहा।
ड, डा, डी टी do do day डई डो डऊ डंग डहा। तो आप सबको हमने अभी जो वर्कबुक में लिखा, आज जितना पढ़ा, छ, ज, झ, ट, ठ, ड, ये वर्कबुक में कंप्लीट करना है और नोटबुक में भी आपको कंप्लीट करना है और नोटबुक में करके आपको मुझे वो भेजना है। ये आपका होमवर्क है, ओके?